Hey, y'all, come look at this.
देखो, अगर जीतनी है महिंद्रा थार तो ये वीडियो एंड तक देखना मेरे यार। नमस्ते, मैं बउआ।
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak और आप देख रहे हैं इंडिया वेस्ट इंडीज स्पेशल Run Tantra.
एक सेकंड, रणतंत्र वगैरह तो ठीक है, पिछली वीडियो कहाँ गई भैया?
अरे गई नहीं है, उस वीडियो को बस हमने थोड़ा सा करेक्ट किया क्योंकि उसमें
हमारी आवाज थोड़ी सी इनकरेक्ट हो गई थी। अच्छा अच्छा, चलिए इसके बारे में आगे आपको डिटेल में बताएंगे, लेकिन अब बात करते हैं 19वीं सदी की। ICC याद है आपको?
अरे याद क्या, ICC इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल।
लेकिन पहले इसका नाम ये नहीं हुआ करता था, तब इसको बोलते थे इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। 1909 में बनी थी और तब उन्होंने डिसाइड किया था कि क्रिकेट सिर्फ वही देश खेलेंगे जो ब्रिटिश एम्पायर के अंदर आते हैं। अमेरिका उन देशों में नहीं था, इसलिए वहां क्रिकेट को कभी बढ़ावा नहीं मिला।
अच्छा।
ऊपर से अमेरिकी लोग बैट और बॉल के साथ एक नया गेम भी खेलते हैं, उसको बेसबॉल बोलते हैं, जो वहां काफी पॉपुलर हुआ। लेकिन दुनिया का सबसे ताकतवर देश दुनिया का सबसे बढ़िया खेल खेले बिना रह जाए, ये तो सही नहीं लगता ना रे बाबा। धीमे धीमे ही सही अमेरिका में क्रिकेट पॉपुलर हो रहा है। फिलहाल अमेरिकी क्रिकेट टीम में जो लोग हैं वो या तो इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश मूल के हैं या उनके मम्मी पापा का इन देशों से रिश्ता है। बहुत ही जल्द नेटिव अमेरिकन भी क्रिकेट टीम का, I mean American cricket team का हिस्सा होंगे, ऐसी हमें उम्मीद है।
लेकिन अमेरिकन क्रिकेट टीम ऑलरेडी अच्छा कर रही है।
सही बात है।
मिसाल के तौर पर आपको बताऊं तो ऐसा समझ लो कि चंडीगढ़ में पैदा होकर इंटरनेशनल क्रिकेट में 6 गेंदों में 6 छक्के लगा देने वाले युवराज सिंह अकेले बैटर नहीं है।
जी हां, अमेरिका के जसकरण मल्होत्रा भी एक ओवर में छह छक्के लगा चुके हैं और ऐसा करने के साथ ही वो दुनिया के चौथे ऐसे प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने ये कारनामा किया। जसकरण जैसे और खिलाड़ी आएंगे तो अमेरिका में क्रिकेट डेफिनेटली बढ़ेगा और उसी मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए और अमेरिका वालों को क्रिकेट में दिलचस्पी दिलाने के लिए वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड अक्सर अपनी होम सीरीज में एक दो मैच अमेरिका में करवाई देती है।
बहुत ही बढ़िया।
इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज में भी वो पड़ाव आ चुका है जब हमारी टीम Florida में खेलेगी। जाहिर सी बात है, जब आप किसी नई ऑडियंस को अपने खेल से रूबरू करा रहे होते हैं तो उसके सभी दिलचस्प पहलू दिखाने चाहिए
और इसीलिए हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दो मैच काफी कांटे की टक्कर वाले होंगे, जिससे वहां के लोगों को लगे वाह वाह क्या गेम चल रहा है बे। हालांकि इस सीरीज में अभी तक सिर्फ एक ही गेम कांटे की टक्कर का हुआ है और उसमें भी अगर Rohit Sharma चाहते तो लास्ट ओवर तक पहुंचने की नौबत नहीं आती। ऐसे में वेस्ट इंडीज वालों को अपना गेम अप करना पड़ेगा। वेस्ट इंडीज के T20 लेजेंड्स जैसे आंद्रे रसल, सुनील नारायण और एविन लुइस इस सीरीज का हिस्सा नहीं है,
लेकिन बहुत मुमकिन है कि वर्ल्ड कप में वो टीम का हिस्सा हो। ऐसे में जिन खिलाड़ियों को अभी मौका मिल रहा है उन्हें लपक लेना चाहिए
और इसमें उनकी सबसे ज्यादा उम्मीदें होंगी कैप्टन निकोलस पूरन से, जो इस वक्त दुनिया के बेहतरीन T20 बल्लेबाजों में से एक हैं। लेकिन इस सीरीज में अभी तक वो टाइम टाइम फिस रहे हैं भाई साहब।
इसके बावजूद जब भी पूरन चलेंगे एक तरफा मुकाबला वेस्ट इंडीज की तरफ कर देंगे, ये तो गारंटी है। इसीलिए वेस्ट इंडीज उनको ड्रॉप तो नहीं करेगी और न मैं ड्रॉप करूंगा।
एक मिनट, तू ड्रॉप नहीं करेगा मतलब?
मतलब अपनी My11Circle App team में उनको हमेशा लेता हूं मैं।
आप भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो। जी हाँ, उस पर अपनी कड़क टीम बनाओ और महिंद्रा थार जीतने का मौका पाओ।
साथ ही आज के वीडियो में आपको टीम बनाकर भी बताएंगे, सेम टीम कॉपी करना, लेकिन उससे पहले ऐप डाउनलोड तो करो। डिस्क्रिप्शन में दिया है My11Circle ऐप, उस लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड करोगे तो पहले डिपॉजिट पे 20% कैशबैक
और पंद्रह सौ रुपए का ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा। तो जल्दी से इस ऐप को डाउनलोड करो। और बोनस से याद आया, Team India को भी हम चाहते हैं बोनस मिले, पहले एशिया कप में और फिर T20 वर्ल्ड कप में।
लेकिन उसके लिए कैप्टन Rohit Sharma का फिट रहना बहुत जरूरी है, जो कि पिछले मैच में चोटिल होकर रिटायर्ड हर्ट हो गए थे।
Rohit Sharma जब से भारत के कैप्टन बने हैं, उन्होंने मैच खेले कम और छोड़े ज्यादा हैं।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
इसकी एक वजह यह है कि टीम उनको वर्ल्ड कप से पहले पूरी तरह आराम देना चाहती है और फिट रखना चाहती है, और इस वजह से आज अगर Rohit Sharma 100% फिट नहीं हुए तो टीम मैनेजमेंट कोई रिस्क नहीं लेगा। रे बाबा, रोहित के अलावा टीम में एक और बदलाव होना जो तय माना जा रहा है वो है हर्षल पटेल का आवेश खान की जगह लेना।
आवेश खान ने इस सीरीज में उतने ही रन लुटाए हैं जितने हम चाहते हैं कि हमारे मम्मी पापा हमारे ऊपर पैसे लुटाएं, ले, लेकिन मम्मी पापा ने हमें हमेशा पॉकेट मनी में उतने ही पैसे दिए हैं
जितने आवेश खान ने इस सीरीज में विकेट लिए हैं। खैर, इसके अलावा तो और कोई चेंज होता मुझे नजर नहीं आ रहा है। Florida में ज्यादा मैच होते नहीं है, इसलिए पिच कैसी है ये किसी को पता नहीं, लेकिन यहां गेंदबाजों की किचकिच होना तय है क्योंकि ग्राउंड बहुत छोटा है और रन बहुत पड़ने वाले हैं। इस वजह से मैंने अपने My11Circle वाली टीम में बल्लेबाजों को भर भर के ठूंसा हुआ है। आज की मेरी टीम क्या है आपको मैं बताता हूं। विकेट कीपर निकोलस पूरन, बल्लेबाजी करेंगे Rohit Sharma, श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, हेटमायर और काइल मेयर्स।
ऑलराउंडर है जेसन होल्डर, हार्दिक पंड्या, जबकि गेंदबाजी करेंगे अर्शदीप सिंह, ओबेद मकॉय और अकील हुसैन।
कप्तान हम बनाएंगे अगर खेले तो Rohit Sharma को, और उपकप्तान है हार्दिक पंड्या।
आपको याद दिला दूं, टीम में कुछ चेंजेस होने के आसार हैं, इसलिए आप My11Circle ऐप वाली टीम टॉस होने के बाद ही बनाइएगा, लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, इस ऐप को डाउनलोड करिएगा, जीतिएगा तो महिंद्रा थार पाइएगा और पंद्रह सौ रुपए का ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा। लेकिन याद रखना,
This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk.
बाकी चौथे T20 का हाल चाल और बवाल लेकर कल सुबह कड़क वीडियो लाएंगे। फिलहाल जाएंगे, आप अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, जय हिंद।
क्या हुआ तो वो भाई, इस वीडियो में आवाज बड़ी छन के निकल रही है, उस वीडियो में क्या हुआ?
उस वीडियो में तो बस यही कहूंगा कि
मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई यार।